हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting video. और आज का जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं induction से रिलेटेड कुछ डाउट्स और मिथ्स के बारे में। और यहाँ पर पूरा डिटेल में समझेंगे induction कैसे काम करता है, कौन से बर्तन यहाँ पे काम करेंगे, कौन से बर्तन काम नहीं करेंगे, और जुगाड़ करते हो तो कौन से जुगाड़ आप करके कर सकते हो उसके बारे में भी बात करेंगे। कुछ एल्यूमिनियम के बर्तन आते हैं उसको ख़रीद लेते हैं जो कि सपोर्ट करते हैं पर वो भी नहीं खरीदने चाहिए, क्यों, उसके बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद कुछ अतरंगी सतरंगी यूट्यूबर्स हैं जो कुछ नए नए टेक्निक्स बना रहे हैं खुद के और बोल रहे हैं यहाँ पे जाली बिछाओ, वो बिछाओ, उसके ऊपर बर्तन रखो, मटका रखो, अदरक लहसुन संभार करो। अरे भाई क्या है ये, इसके बारे में भी हम पूरा पर्दाफाश करेंगे, पूरा डिटेल में होने वाला है ये वीडियो। इसके वर्किंग से लेके पूरा क्या चीज़ें होंगी क्या नहीं होगी सब डिटेल में जानेंगे। वैसे ही अपनी कैटेगरी का वीडियो नहीं है, पर फिर भी ये वीडियो बनाना मेरे को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा है, क्योंकि मैं अकेला रहता हूँ रूम पे और मैं पूरी चीज़ें induction पे ही बनाता हूँ। और यहाँ पर मैंने अब बीच मैंने आ, मतलब ये तवा ख़रीदा है रोटी बनाने के लिए, तो आप भी कोई ना कोई बर्तन खरीदोगे ही, है ना, क्योंकि आपके पास induction होगा तो कोई ना कोई उसके ऊपर, बट कौन सा काम करेगा बर्तन ये भी तो ज़रूरी है ना। आपको पता ही नहीं रहेगा कि कोई भी खरीद के उठा के लेके आओगे और यहाँ पे रखोगे, नहीं करा तो काम, तो उसके लिए भी तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है ना। तो वीडियो को पूरा एंड तक के देखो, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन कर सकते हो अगर आपको सॉफ्टवेयर से रिलेटेड या फिर हार्डवेयर से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन या फिर फाइल्स चाहिए हो तो। तो चलिए without any wasting of time let's begin. तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि induction काम ही कैसे करता है, उससे ही स्टार्ट करते हैं। तो जो देखो यहाँ पर जो induction है वो आपका जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक induction वाले फील्ड पे काम करता है, ठीक है, जिसमें यहाँ पर आपके पास होंगी एक कॉइल, यहाँ पे बीच में एक कॉइल होती है। तो यहाँ से सबसे पहले तो आपका एसी करंट आएगा, उसके बाद इस कॉइल के अंदर आएगा, ठीक है। तो कॉइल के अंदर आने से पहले यहाँ पर आपके पास एक बोर्ड रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर ऑन करोगे तो उसके बाद उस कॉइल के अंदर करंट जाता है, प्लस माइनस की तरह रैंडमली वहाँ पर करंट जाता है। यहाँ पर एक्चुअली क्या होता है, जब कॉइल में करंट आता है तो यहाँ पर ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है ये कॉइल, ठीक है। तो ये जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जब जनरेट हो रही है तो यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। तो यहाँ पर आप कोई भी बर्तन रखते हो, सपोर्टेड बर्तन, हाँ, कौन सा बर्तन, सपोर्टेड, तो वो कौन सा बर्तन है मैं जिसमें आपको जो है फीरो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, वो वाला बर्तन, मतलब फीरो मैग्नेटिक फील्ड मेटल वाले जो बर्तन होते हैं वो रखते हो, तब यहाँ पर एक्चुअली क्या होता है, ये जो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पे वो लिंक करेगा इस बर्तन के साथ। क्यों लिंक करेगा, इस बर्तन का जो है फेरोमैग्नेटिक जो मेटल होता है वो उसके साथ लिंक करेगा। उसके बाद यहाँ पे बनेगा ईडी करंट। क्या बनेगा? ईडी करंट। उसके वजह से ही आपका जो बर्तन है यहाँ पे हीट जनरेट होता है, उस ईडी करंट की वजह से ही यहाँ पे हीट जनरेट होती है, ठीक है। अब ये ईडी करंट सिर्फ ये सिर्फ ये induction में ही जनरेट नहीं होता है एक्चुअली। ये चीज़ ना आपको देखने को मिलेगा हमारे मोटर्स में, अपने पानी की मोटर हो गई या फिर कोई भी मोटर लो, half H P, one H P, जो भी मोटर होती है, तो उस मोटर के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे ऐसे लाइन से स्लॉट्स होते हैं और उसके पीछे एक पंखा लगा होता है। अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो देखना, तो वो ठंडा करने के लिए होता है, क्योंकि वहाँ पे भी ईडी करंट जनरेट होता है और वहाँ पे भी हीट जनरेट होती है, ठीक है। तो उसको ठंडा करने के लिए वहाँ पे एक पंखा होता है और वो स्लॉट्स दिए जाते हैं ताकि हवा जा सके वहाँ से। तो ये रीज़न होता है हीट होने का। यहाँ पे मेन जो रीज़न है वो है ईडी करंट, वो जनरेट होने की वजह से ही यहाँ पे हीट जनरेट हो रही है, राइट ना। समझ गए अभी बात कैसे काम करता है induction. तो यहाँ पर कौन से बर्तन काम करेंगे, सिंपल सा मैटर है, कौन से बर्तन काम करेंगे जिसमें फेरो मैग्नेटिक मेटल, ठीक है, जो फेरो मैग्नेटिक मेटल। अब कौन से कौन से मेटल्स आते हैं उसमें, लाइक स्टील हो गया, आयरन हो गया, ठीक है, या फिर कैस्ट आयरन। अब कैस्ट आयरन क्या है, आ, ये एक कॉम्बिनेशन होता है डिफरेंट टाइप के मेटल्स का, उसको कैस्ट आयरन बोलते हैं। आयरन अलग है और कैस्ट आयरन अलग है, ठीक है। अब कैस्ट आयरन को हिंदी में शायद बीड बोलते हैं, उसको बीड बोलते हैं, बीड मालूम होगा ना आपको। तो एक्चुअली वो थोड़ा सा जाड़ा जाड़ा सा होता है और उसको थोड़ा ज़ोर से अगर आप किसी चीज़ को लेके मारोगे तो वो टूट भी जाता है ऐसे, ठीक है। जैसे कि ये देख रहे हो, ये जो तवा है ये आयरन है, टोटली आयरन है। इसको मैं नीचे फेंक के मारूँ, इसको मैं हथौड़ी से कुछ भी करूँ तो ये बेंड होगा, टूटेगा नहीं, ठीक है। वैसे पूरा <laughs> ऐसा बेंड बेंड करके टूटेगा अगर पूरा उसको ठोक ठीक करोगे, बट ये बेंड होता है आयरन। कैस्ट आयरन बेंड नहीं होता है, वो टूट जाता है उसको अगर आप जोर से आप मारोगे हथौड़ी से। तो कैस्ट आयरन अलग है, आयरन अलग है, स्टील अलग है, ठीक है। तो ये अलग अलग टाइप के जो है बर्तन इसके ऊपर आप रख सकते हो। कैस्ट आयरन भी वर्क करेगा, आयरन भी वर्क करेगा, स्टील का आइटम भी वर्क करेगा। अब आते हैं जो आइटम वर्क नहीं करता है। कौन सा आइटम वर्क नहीं करेगा? एल्यूमिनियम का मेटल यहाँ पे वर्क नहीं करता है। एल्यूमिनियम पे यहाँ पे जो है वो फील्ड जनरेट नहीं कर पाता है, ठीक है, क्योंकि उसमें वो फेरो मैग्नेटिक जो मेटल है वो उसमें नहीं होता है, तो उसके वजह से यहाँ पे एल्यूमिनियम बर्तन वर्क नहीं करता है, ठीक है। अब एल्यूमिनियम बर्तन के नीचे यहाँ पे अभी कुछ नया आइटम आया हुआ है। जो एल्यूमिनियम के बर्तन होते हैं उसके पीछे ना एक प्लेट लगाते हैं, डॉटेड वाली प्लेट होती है, ठीक है। आ, मैं स्क्रीन पे आपको जो है वो दिखा रहा हूँ, इमेज देख लो। तो ये डॉटेड वाली प्लेट जो है वो चिपकाते हैं, तो वो डॉटेड वाली प्लेट चिपकाते हैं, उसके वजह से यहाँ पर आपका induction उसको एक्सेप्ट करता है, अदरवाइज वो एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। अब दिक्कत क्या है, आप ले लेते हो, इट्स ओके फाइन, बट बहुत टाइम होने के बाद या फिर बोलूँ कुछ टाइम, अगर लोकल वाली खरीदोगे तो कुछ टाइम के बाद ही वो प्लेट निकल के आ जाएंगे, तो फिर कुछ फ़ायदा नहीं रहेगा। अब एल्यूमिनियम है ना, तो एल्यूमिनियम पिघलता जल्दी है as compare to steel, iron, cast iron, इन सबसे ज़्यादा जल्दी पिघलने वाला आइटम बोले तो एल्यूमिनियम, वो जल्दी पिघल जाएगा। सो एल्यूमिनियम के ऊपर वो प्लेट चिपका रहा है तो वो जल्दी पिघल के निकल जाएगा ना, क्योंकि आप हाई हीट पे यूज़ करोगे ना तो पक्का वो प्लेट पिघल के निकलेगी वहाँ से, ठीक है।
तो अच्छे कंपनी का खरीदते हो तो मे बी वो टिकता है ज़्यादा टाइम तक, बट अगर लोकली खरीदोगे तो वो जल्दी पिघल के निकल जाएगा, तो आपका पैसा भी वेस्ट हो जाएगा, तो मज़ा नहीं आएगा यार। तो इससे बेस्ट है कि आप स्टील का आइटम खरीदो, उसी के ऊपर induction को, induction के ऊपर चलाओ, या फिर आयरन का आइटम। ओके, अब नेक्स्ट चीज़ बात करते हैं। यहाँ पर कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि जाली, क्या कर रहे हैं, जाली जो होती है, यहाँ पे एक जाली बिछाते हैं लोहे की, वो मच्छर वाली जाली आती है ना, वो प्लास्टिक की मच्छर वाली जाली नहीं बोल रहा हूँ, लोहे की जाली, एकदम छोटे छोटे बारीक से होल्स होते हैं, लोहे की जाली आती है। अब वो जाली यहाँ पे बिछाते हैं वो लोग, और वो जाली बिछा के उसके ऊपर बर्तन रख रहे हैं, एल्यूमिनियम या फिर कोई भी बर्तन रख रहे हैं, तो वो टोटली गलत है, ऐसा करना नहीं। क्यों नहीं करना? वो जाली रखोगे ना, जाली को तो एक्सेप्ट कर लेगा, और वो जाली पूरी लाल लाल हो जाएगी, ठीक है, इतना हीट जनरेट होगी, पूरी लाल लाल होगी। उसके ऊपर आप बर्तन रखोगे कुछ इस तरह से, मैं स्टील बर्तन की बात नहीं कर रहा हूँ, एल्यूमिनियम या फिर कोई कोई भी बर्तन रखोगे, तो उससे क्या होगा कि हीट तो है आपकी जाली के ऊपर आ रहा है, वो पूरा लाल लाल हो जाएगा, ज़्यादा और भी रखोगे तो पिघल भी जाएगा, कुछ बता नहीं सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। हाँ, और उसके ऊपर आप ये बर्तन रख रहे हो, तो ये बात एड़ी हो गई। अब डायरेक्टली ये हीट नहीं हो रहा है, पहले जाली हीट होगी, उसके बाद ये हीट होगा। अब 30 सेकंड में जो बर्तन हीट होता है हमारे induction के ऊपर, वो जाली पे लगा के मतलब भाई 10-15 मिनट या फिर 20 मिनट वेस्ट हो जाएंगे उसके। तो आपका तो पहले तो यहाँ पे वेस्ट होगा ही, आपका करंट तो फालतू में वेस्ट होगा ही, ऊपर से यहाँ पे बता नहीं सकते कुछ भी हो सकता है, वो पिघल भी सकती है जाली, इतनी गर्म होती है भाई, लाल लाल हो जाएगी भाई, इतनी गर्म होती है कि मैं बता नहीं सकता हूँ आपको। यहाँ पर मैं जब यहाँ पे 1600 सेट करता हूँ तो इतना हीट जनरेट होता है कि भप से यहाँ पे गर्म होती है चीज़ें। तो वही चीज़ आपको नोट डाउन करनी है, जाली वाला मेथड यूज़ करना ही नहीं, फ़ायदा ही नहीं है, फालतू है भाई, आप जुगाड़ करके भी फ़ायदा नहीं है उसमें, सिंपल सी बात बता रहा हूँ, समझे। उसके बाद यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना कि जो भी आप बर्तन खरीदोगे, स्टील का हो या कोई भी, वो फ्लैट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर इसका जो है फ्लैट सरफेस होता है, तो ये जब ऐसा इसको चिपकेगा तभी ये काम करेगा, अदरवाइज़ काम नहीं करेगा, ठीक है। अब अब बोले भाई मैंने तो स्टील का ख़रीदा, वो भी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि स्टील का ख़रीदा है बट ऐसे उबड़ खाबड़ स्टील का नहीं चलता है, फ्लैट होना चाहिए तभी काम करेगा। जैसे कि अब मैं यहाँ पे रखता हूँ इस बर्तन को, तो ये नहीं, पहले ऑन कर देता हूँ क्योंकि वो फुल डिग्री पे चला जाएगा, ठीक है। इसको मैंने कर अभी हंड्रेड पे करा है, तो अब देखना अभी ई ज़ीरो एरर आ रहा है, अब देखो आ गया सौ, ठीक है, हटा दिया। तो इस तरह से जो है आपका वो उतना डिग्री लेगा, समझ रहे हो। ये देखो एरर आ गया, हटा दिया। तो आ, कोई भी चीज़ फ्लैट होनी चाहिए। अब ये मैंने तवा खरीदा है, अब बीच खरीदा, देखो नया नया माल है बिल्कुल, ठीक है। अब ये उबड़ खाबड़, अब तवे में भी, भी अलग अलग टाइप के आते हैं, जैसे कि यहाँ पे ऐसा कोन का शेप आता है इससे, तो वो वाला नहीं चलने वाला, बिल्कुल फ्लैट होना। जैसे कि अभी ये फ्लैट है, जैसे कि अब देखो मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ, आ गया। मैं जल्दी इसलिए हटा रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर कुछ रखा, मतलब कुछ खाने बनाने का या पानी वानी कुछ भी नहीं डाला इसलिए, क्योंकि जल्दी गर्म हो जाता है, उससे ख़राब हो जाएगा भाई, इसलिए मैं ज़्यादा देर नहीं रख रहा हूँ, ठीक है, समझी बात। तो इस तरह आप कोई भी चीज़ जो कि फ्लैट सरफेस वाली होगी वो चीज़ आप यहाँ पे रख के यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं सब्ज़ी बनाया यहाँ पे हंड्रेड डिग्री, अब जैसे मैं इसको डायरेक्टली ऑन करता हूँ तो ये चौदह सौ डिग्री पे आ जाता है, तो इसलिए मैंने डायरेक्ट ऑन नहीं करा। देखो सोलह सौ, भाई भक से गर्म होता है, क्या ही बताऊँ, बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल भड़बड़ भड़बड़ गर्म हो जाता है। तो अब देखना आप फट से गर्म हो रहा है, ये देखो हो गया गर्म, चालू हो गया, चालू गर्म। अब यहाँ पे भाई जाली नीचे रखोगे तो जाली का क्या हाल होगा वो सोचो आप, ठीक है। वो लोहे की जाली रखते बोल रहे हैं भाई, वो लोहे की जाली रखोगे ना तो ऐसी की तैसी हो जाएंगी, तो ऐसे फालतू कामा नहीं करना, ओके। तो इस तरह से जो है आप induction पे सारे बर्तन यूज़ कर सकते हो। कौन से कौन से? आयरन, कैस्ट आयरन, स्टील। अब कैस्ट आयरन कैसा रहता है, जा-, थोड़ा जाड़ा जाड़ा रहता है कैस्ट आयरन, और थोड़ा सा वो ऐसा प्लेन नहीं रहता है कैस्ट आयरन में, थोड़ा सा उबड़ खाबड़ जैसे अंदर, मतलब ऐसे डॉटेड डॉटेड वगैरह थोड़ा सा रहता है, वो आप देख लेना। बस इतनी बात ध्यान में रखो कि एल्यूमिनियम काम नहीं करने वाला है आपके induction के ऊपर। और एल्यूमिनियम के पीछे प्लेट लगा के कुकर्स रहते हैं, आप बहुत सारे बर्तन देखे हैं जो पीछे वो स्टील का या फिर आयरन का प्लेट चिपका रहे हैं, तो वो भी मत खरीदो तो ही बेटर है। डायरेक्टली स्टील का खरीदो, आयरन का खरीदो, कैस्ट आयरन का खरीदो, बात खत्म कर दो। पर वो एल्यूमिनियम के चक्कर में पड़ना नहीं, सिंपल सी बात बता रहा हूँ। बाकी आपकी इच्छा, जो बताना था वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी। जो जो बर्तन काम करेंगे वो भी बता दिया। कौन से बर्तन जहाँ पे फ्लैट सरफेस होना चाहिए, स्टील या फिर आयरन, कैस्ट आयरन वो होना चाहिए। जाली का यूज़ नहीं करना, वो बहुत गलत है, वो करोगे तो बहुत दिक्कत मच जाएगी, आग भी लग जाएगी, मैं बता रहा हूँ, ख़त्म हो जाएगा विषय पानी, तो ऐसा नक्को करो, ठीक है। तो ये था सिंपल सा वीडियो, वीडियो आपको समझ में आया होगा। ब-, थोड़े से डाउट और मिथ्स क्लियर करने थे इसलिए वीडियो बना। ये वैसे अपने कैटेगरी का वीडियो है नहीं, ठीक है, पर मैं हमेशा इसी पे काम करते रहता हूँ। अरे रोज़ मैं इसी पे खाना बनाता हूँ भाई, तो इस पे तो एक वीडियो बनाना बनता है, है कि नहीं? तो इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाया। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट्स जो मिलते रहते हैं अपने चैनल पे, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और कभी-कभी कुछ इस तरह के अतरंगी सतरंगी वीडियोज़ भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।